हेलो स्टूडेंट्स, मैं Krishna Tak, lecturer in commercial art, government women's polytechnic college Kota. मेरा आज का टॉपिक है TLR या Twin Lens Reflex Camera. जैसा कि नाम से पता चलता है, इस प्रकार के कैमरे दो लेंसों की पद्धति पर बने होते हैं। एक व्यूइंग लेंस ऊपरी भाग में होता है, दूसरा फिल्म एक्सपोजिंग लेंस नीचे वाले भाग में होता है। एक लेंस एक ही भाग को रोशनी देता है, नीचे वाला वाले एक्सपोजिंग लेंस में लीफ शटर होता है। एक्सपोजर के समय एक्सपोजिंग लेंस फिल्म पर प्रतिबिंब बनाता है तथा व्यूइंग लेंस से ग्राउंड ग्लास स्क्रीन पर दाएं बाएं से विपरीत प्रतिबिंब बनता है। इस प्रतिबिंब को एक हुड के अंदर से देखते हैं। इन कैमरों में ऐसी व्यवस्था रहती है कि दोनों प्रतिबिंब एक जैसे तथा समान आकार के बनते हैं। व्यूइंग लेंस से आने वाला प्रकाश फिक्स सिल्वर सरफेस मिरर से रिफ्लेक्ट होकर ग्राउंड ग्लास स्क्रीन पर दाएं बाएं से विपरीत प्रतिबिंब बनाता है। व्यूइंग लेंस व एक्सपोजिंग लेंस की फोकल लेंथ बराबर होती है। चूँकि व्यूइंग लेंस और एक्सपोजिंग लेंस में भौतिक अंतर होता है, अतः TLR कैमरा के व्यू फाइंडर में कुछ हद तक पैरेलैक्स एरर होता है। TLR में सबसे बड़ी कमी यह है कि फोटोग्राफ लेने वाले को व्यू फाइंडर सिस्टम में नीचे की ओर देखना पड़ता है, जबकि व्यू फाइंडर कैमरा में विषय को सीधे आंख के सामने रखकर देखा जाता है। अर्थात यह वेस्ट लेवल कैमरा है, न कि आई लेवल होता है। इस कारण से TLR कैमरा ज़्यादातर स्टिल photography के लिए काम में लिया जाता है। यह कैमरा स्टूडियो व मैरिज फोटोग्राफ के लिए सुविधाजनक होते हैं। TLR कैमरा एक्शन photography के लिए सही नहीं माने जाते हैं, क्योंकि ग्राउंड ग्लास स्क्रीन पर प्रतिबिंब दाएं बाएं से विपरीत बनता है। अनुभवहीन या अमेच्योर व्यक्ति को बेवकूफ़ बना सकता है। ज़्यादातर TLR कैमरे में 120 साइज़ की फिल्म काम में लेते हैं तथा इनका negative format size six into six centimetre होता है। प्रत्येक रोल में 12 एक्सपोजर होते हैं। इसका नेगेटिव साइज़ बड़ा होता है। इसमें shutter speed maximum one upon five hundred seconds तक होती है तथा अपर्चर भी एफ इलेवन तक ही होता है।
अब हम आते हैं TLR कैमरा के Advantages या लाभ। फर्स्ट पॉइंट है, फोटोग्राफर TLR कैमरे में ऊपर से देखता है, कंपोजिशन और फोकसिंग आसान होती है। सेकंड पॉइंट है, एसएलआर की तुलना में इसमें यांत्रिक खराबी कम होती है क्योंकि निर्माण सामान्य होता है। थर्ड पॉइंट, मिरर मूवमेंट के अभाव में शोर नहीं होता है क्योंकि इसमें फिक्स मिरर होते हैं। फोर्थ पॉइंट, फिल्म का बड़ा फ्रेम पूर्णतः और बड़े फोकस की संभावना देता है, अतः एनलार्जिंग उत्तम होती है। TLR कैमरे के disadvantages. First point, parallax error होता है क्योंकि TLR कैमरे में व्यूइंग लेंस व एक्सपोजिंग लेंस अलग होने के कारण इसमें पैरेलैक्स एरर होता है, इसलिए हम इन कैमराज से क्लोजअप photography नहीं कर सकते। सेकंड पॉइंट, लेंस बदलने की सुविधा नहीं होती है। अगर लेंस बदलना हो तो पूरा लेंस पैनल ही बदलना पड़ता है क्योंकि एक्सपोजिंग लेंस में इन बिटवीन लेंस शटर या लीफ शटर होता है, इस कारण लेंस बदलना महंगा पड़ता है। थर्ड पॉइंट, ये गतिशील विषय की photography के लिए सही नहीं होते हैं क्योंकि ग्राउंड ग्लास फोकसिंग स्क्रीन पर प्रतिबिंब दाएं बाएं से विपरीत होता है, जिसके कारण अनुभवहीन फोटोग्राफर विषय की दिशा को नहीं पहचान सकता है। Next fourth point, focusing screen bright sunlight, तीखी सूर्य रोशनी के कारण देखना मुश्किल होता है। नेक्स्ट, यह कैमरे भारी होते हैं।